आज हम रसोई में बनाने जा रहे हैं बेसन की सब्ज़ी या बेसन के गट्टे की सब्ज़ी, या आप या बोल सकते हैं बेसन की बड़ी। यहाँ मैंने लिया है ढाई कप बेसन। ये दो या तीन बंदों के लिए इनफ है। हम यहाँ पे प्याज और टमाटर को छोटे छोटे साइज़ में कट करके रख लेंगे। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। हम यह बेसन के बड़ी की सब्ज़ी बिल्कुल आसान तरीके से बनाएँगे, जैसे हम और अपनी सब्ज़ी को बनाते हैं। बस इसमें एक चीज़ का ही ध्यान रखना है। जब हम यहाँ पे आटा लगाएँ तो मैंने इसमें थोड़ी सी हल्दी और नमक डाला और उसी के साथ मैंने रिफाइंड ऑयल तीन चम्मच डाला है, छोटे वाली चम्मच। आप चाहे तो इसमें सरसों का ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। या मैंने लहसुन को भी स्किप किया है, आप चाहे तो डाल सकते हैं। अब हम यहाँ पे बिल्कुल थोड़ा थोड़ा पानी डालकर अच्छे से आटे का डो लगा लेंगे। यहाँ हमें ध्यान रखना है कि पानी एकदम भी नहीं डालना है, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा पानी डालकर आटा यहाँ पे तैयार करना है। जो हमने ऑयल डाला था उसकी वजह से ये हमारे हाथों पे भी कम चिपकेगा और बिल्कुल टाइट डो बना के हमें इसको तैयार करना है। आप चाहें तो इसे किसी भी शेप में तोड़ सकते हैं। मैंने यहाँ गोल भी तोड़ बना के तोड़ सकते हैं या फिर चपटा फिर और शेप भी दे सकते हैं। यहाँ मैंने इसको चपटा सा शेप दिया है। बिल्कुल छोटे छोटे बड़ियों को दबाकर हाथ से प्रेस करके मैंने सभी को तैयार कर लिया है। आप एक बार घर पे यह ट्राई करेंगे तो छोटे बच्चे भी बार बार मांग के खाएँगे, बड़े तो खाते ही हैं। हम बड़ियों को ऊपर नीचे कैसे भी रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी आपस में चिपकेगी नहीं। तो यहाँ मैंने लिया है डेढ़ चम्मच ऑयल। गर्म होने के बाद मैंने इसमें डाल दिया जीरा और अजवाइन। ये थोड़ा सा पकने के बाद हम इसमें प्याज डाल देंगे। यहाँ हमने प्याज डालकर बिल्कुल थोड़ा सा ही फ्राई करना है, ज़्यादा इसको नहीं भूनना है। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे टमाटर। टमाटर डालते ही हमने टमाटर के साथ डालना है नमक, ताकि हमारे टमाटर अच्छे से पक जाए। कई लोगों को यह सब्ज़ी बनाने में परेशानी होती है, या तो ये बढ़िया टूट जाती है, बिल्कुल पानी के साथ ही घुल जाती है, लेकिन आप इस तरीके से बनाएंगे तो कोई परेशानी नहीं आएगी। नमक डालकर इसी के साथ अच्छे से पकने के बाद हम इसमें डाल देंगे हल्दी, धनिया पाउडर और इसी के साथ मैंने डाला मिर्ची पाउडर। आप अपने स्वाद अनुसार मिर्ची इसमें डाल सकते हैं। अब हम इसको अच्छे से मिलाकर ढक देंगे। दो से तीन मिनट तक ढक के हम इसको अच्छे से पकाएंगे। जब हमारे टमाटर अच्छे से मैश हो जाएंगे तब हम इसमें पानी डालकर उसको उबाल कर फिर अपनी बढ़िया इसमें डालेंगे।
यही करना है कि पहले हमें यहाँ पे पानी डालकर अच्छे से उसको उबालना है, उसके बाद ही हम बड़िया डालेंगे। या मैंने जो बड़ियों का आटा तैयार किया वैसे जितना आटा तैयार किया उसके हिसाब से हम यहाँ पर डालेंगे तीन गिलास पानी भर के। अगर आप इससे ज़्यादा आटा लगाते हैं तो उसमें एक गिलास और ऐड कर दें। ज़्यादा पानी इसलिए ताकि हमारे जो बेसन की सब्ज़ी है वो अच्छे से पक जाए और जो है हमारी इसकी तरी है या जो भी इसकी ग्रेवी है वो अच्छे से गाढ़ी हो जाए। ये देखिए उबलने के बाद हम इसमें डाल देंगे अपनी बड़िया। आप बेफिक्र होकर ऊपर नीचे कैसे भी बड़ी डाल सकते हैं। अब हम इसको ढककर अच्छे से पकाएँगे। इसे पकाने में हमारे पंद्रह से बीस मिनट लग जाते हैं। तो हमें लो फ्लेम पे अच्छे से इसको पकाना है। और ये देखिए हमारी जो तरी है वो अच्छे तरीके से गाढ़ी हो चुकी है और हमारा बेसन भी पक चुका है। इसे टेस्ट करने का एक तरीका है। अगर आप बेसन की बड़ी को खा के देखेंगे तो वो हमारे दांतों में अगर चिपकती है तो सब्ज़ी कच्ची है, अगर नहीं चिपकती तो बन चुकी है। तो।